नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। तो आई हूँ जल्दी जल्दी आपसे एक प्रोमो के बारे में शेयर करने के लिए। नया प्रोमो आया है और वही बात हुई जो मैंने आपसे शेयर की थी, आपको अपना अंदाजा बताया था, यानी कि द्वारका ने अपना बम फोड़ दिया है दोस्तों। चलिए बात करते हैं, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। एक तरफ तो खंडेराव खुश हैं कि मैं पिता बनने वाला हूं, aahilya के साथ बहुत अच्छी तरह से बिहेव कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। उसी बातचीत में कुछ तो ऐसा हुआ जिसकी वजह से जब वो सबके सामने आते हैं तो aahilya और खंडेराव की जो एक्सप्रेशन है वो थोड़े तनावपूर्ण है। हम समझ सकते हैं कि क्या हुआ होगा कमरे में, क्योंकि थोड़ा बहुत प्रोमो में ये दिखाया गया है कि पार्वती के साथ शादी को लेके अब खंडेराव इतने खुश नहीं हैं। जब वो ये कहते हैं कि हम अब दो से तीन होने वाले हैं aahilya, तो अहिल्या देवी आगे से कहती है कि हाँ वो सच है, मगर एक सच ये भी है कि आप पार्वती के पति बनने वाले हैं। तो ये जो आपस में बातचीत हुई है उसका असर उनके चेहरों से दिखाई दे रहा है। जब वो आते हैं, बधाई जब सबकी चल रही है, बधाई हो बधाई हो, सब तरफ गूंज रहा है। खुश है गौतमा बहुत, मल्हार सरकार बहुत खुश है और गौतमा से कह रहे हैं कि कितना समय लगाओगे बधाई के लिए, यानी कि जो भी रस्म है उनको पूरी करनी है। वहीं पे हमारी प्यारी द्वारिका, जी हाँ कहना पड़ेगा कि वो आती हैं और आके वही अपने मीठे बोल, जहर भरे बोल शुरू करती हैं, क्योंकि हमेशा वो मिठास से ही बात को शुरू करती हैं और कहती हैं कि वाह वाह क्या बात है, होलकर वाड़े में तो किलकारियां गूंजने वाली हैं, और aahilya को बधाई देती हैं। और साथ में रकमा भी वहीं पे खड़ी है और वो भी बधाई देती है। पता नहीं कौन से मन से दी होगी, मगर बधाई तो दी। तो यहाँ पे द्वारिका चुटकी लेती है वो खबर जो हरकू बाई साहिब दबाने वाली थी शारजा से कह के कि हम ये बात कहीं और निकलने ही नहीं देंगे कि अहिल्या देवी को पहले से ही पता था कि वो माँ बनने वाली है। हम सब ने देखा था कि महिकपुर में कैसे उनको पता चला और उसके बाद के सीन भी हमने देखे कि क्यों aahilya ने नहीं बताया। यह सब हरकू जानती है, समझती है, शारजा जानती है, समझती है, aahilya तो समझती ही है क्योंकि उन्होंने तो किया है। मगर यहाँ पे द्वारिका इस चीज का फायदा उठाएगी, ये मैंने आपको बताया था और वही उसने किया। बधाई के साथ साथ शिकायत, बड़ी प्यार भरी शिकायत देती है aahilya की तरफ, कहती है कि तुमने इतनी देर क्यों लगाई, जब ये खबर वहीं पे पता चल गई थी महिकपुर में तो पहले क्यों नहीं बताया।
तो ये जब बात सामने आती है दोस्तों, तो मल्हार सरकार के साथ साथ बाकी लोग भी हैरान हो जाते हैं। बाकियों का हैरान होना तो बनता ही है, जैसे कि खंडेराव, गौतमा, मगर यहाँ मल्हार सरकार भी हैरानी के एक्सप्रेशंस देते हैं कि आखिर aahilya ने बताया क्यों नहीं। मगर I am sure कि मल्हार सरकार जानते हैं कि aahilya के हर किसी काम के पीछे कोई बड़ी वजह जरूर होती है और वो बिना कहे भी बातों को समझ जाते हैं। खंडेराव और गौतमा ये वाली जो है गुर है उनके पास नहीं है, ये बात वो नहीं समझते हैं। इसलिए इस बात का जवाब हमें एपिसोड में तो मिलेगा ही, मगर मेरे हिसाब से मैं जो अपना अंदाजा बताऊं तो यहाँ पे aahilya तो एकदम से ऐसे, अ, उसमें आ गई है कि उसी, उसकी जैसे चोरी पकड़ी गई हो। जैसे द्वारका ने सबके सामने ये बात कह दी, क्योंकि aahilya पहले से दुखी हृदय के साथ है, क्योंकि उसके पति की शादी होने वाली है और साथ में इतनी बड़ी खबर जब वो लेके आई थी तब उसे ये बातें पता चली थी और अपनी सासू बाई का मान रखने के लिए उसने ये सब बातें छुपाई ताकि वो जो मान है, जो वचन है वो पूरा हो सके। तो ये सब aahilya का पॉइंट ऑफ व्यू है, मगर ये बात नहीं समझेगी द्वारिका, या फिर समझना ही नहीं चाहेगी, क्योंकि वो तो चाहती ही नहीं कि aahilya महान बने। तो ये सब चीजें द्वारिका ने कही हैं दोस्तों प्रोमो में। अब इसका जवाब देखना है कि कौन देता है। हरकू बाई साहिब को इस समय आना चाहिए और ये बात बतानी चाहिए कि क्यों aahilya ने ये बात छुपाई। शारजा को आना चाहिए, उसको ये बात बतानी चाहिए और जो मल्हार सरकार अपने हिसाब से समझ चुके हैं उनको भी aahilya की सपोर्ट में आना चाहिए। तो मुझे तो ये लगता है कि ये बात यहाँ पे संभलेगी और फिर आगे द्वारका को फिर से अपना सा मुंह लेके पीछे जाना पड़ेगा और अपनी ही आग में खुद ही झुलसना पड़ेगा। क्या कहते हो आप, comment करके बताइए। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.